Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। हम सब भी एकदम ठीक है। एंड आज के ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है, संडे का दिन है और ये सुबह के करीबन एट ओ क्लॉक के समथिंग तो हो रहे हैं, क्योंकि संडे था तो सभी लेट ही उठे हैं। उठ के मैं चाय मतलब पानी गर्म करके लाई, पानी पिया, देबू भी जग गया है। अभी सिबू और सिबू के डैडी सोए हुए हैं और मैं आते ही सीधे मैंने कल राजमा भिगो के रखा था तो वो धोया और कुकर में डाला, नमक डाल के उसको बॉईल करने रख दिया है, क्योंकि आज थोड़ा सा मुझे जल्दी है, लेट तो हो ही गई हूँ। मतलब मैं जिस दिन जैसे संडे वाले दिन या छुट्टी वाले दिन जिस दिन लेट हो जाती हूँ, मेरा काम का रूटीन इस टाइप का रखती हूँ जिससे कि ये है कि किसी को भी परेशानी नहीं हो और मेरा काम भी अपना टाइम से हो जाए। तो बस यहाँ पे मैंने राजमा बॉईल करने रख दिए थे और ये चढ़ा दी थी मैंने चाय अपने लिए बनने के लिए और सभी के बनने के लिए, क्योंकि दीबू को भी हल्की सी सर्दी हो रही है तो सर्दी में थोड़ी बहुत चाय दे देती हूँ। यहाँ पे मैंने बादाम और अखरोट भिगो के रखे थे, चाय बन रही है तो साथ के साथ यहाँ खड़ा रहना पड़ेगा, तो सो, सोचा ये सब काम भी निपटा देती हूँ। प्याज छील के रख दी, मतलब रख दूँगी राजमा बनाने के लिए, और मतलब ड्राई फ्रूट मैंने छील लिए। तब तक मेरी चाय भी बनके तैयार हो गई थी, क्योंकि खाने में लेट ही लेट नहीं होना चाहिए, चाहे तुम और किसी काम में लेट हो जाओ, लेकिन आपका ब्रेकफास्ट और मतलब जो लंच है वो एकदम टाइम से होना चाहिए। तो मतलब जिस दिन मैं ज़्यादा लेट हो जाती हूँ उस दिन ब्रेकफास्ट नहीं करती, तो सीधे ब्रंच ही होता है। मतलब कुछ ऐसी चीज़ें बना लेती हूँ जिससे ये है ब्रेकफास्ट भी हो जाता है और लंच भी हो जाता है। तो बस यहाँ मैंने चाय पी, बैठ के थोड़ी देर मोबाइल चलाया और फिर आ गई मैं किचन में, क्योंकि अभी पति देव जी और शिबू तो सोए हुए हैं। सोचा कि ये खाने की तैयारी कर लेती हूँ फटाफट से। मैंने दूध आ गया था और दूध को बॉईल करने रख दिया और जो प्याज थी उसको चॉप कर लिया। और यहाँ पे ये टमाटर की है ना ग्रेवी बनाऊंगी मैं, आज कट नहीं कर रही क्योंकि शिबू टमाटर खाता नहीं है, तो ग्रेवी से ये है कि वो खा लेगा। यहाँ राजमा मैंने खोल के देखे, बड़े बढ़िया बॉयल हो गए थे। हमेशा राजमा और छोले जब बॉयल करो ना तो उनको एक चीज़ देख लो कि आपको है ना वो फट जाने चाहिए, तभी ज़्यादा अच्छे राजमा और हमारे जो छोले हैं वो अच्छे बनते हैं। यहाँ कढ़ाई में सरसों का तेल डाला, उसमें हींग डाली, जीरा डाला, प्याज डाल दी, अच्छी तरह भूनी। फिर मैंने जो टमाटर और हरी मिर्च की प्यूरी बनाई थी वो डाल दी, उसमें नमक डाला और उसको काफ़ी अच्छी तरह पकाया। और यहाँ पर डाल दिए सारे मसाले, बेसिक मसाले सिर्फ, मतलब हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। इसको अच्छी तरह पकाना है, बहुत अच्छी तरह पकाना है, जिससे कि ये है कि आपके कढ़ाई से ये ग्रेवी है ना छूटने लगे, बस पक गई आपकी ग्रेवी। मैं ऑयल तो बहुत ज़्यादा डालती नहीं हूँ कि ऑयल दिखेगा। तो बस यही है कि कढ़ाई से एकदम अलग हट जाती है ना ग्रेवी तो पक जाती है। बस यहाँ पे राजमा डाल देने हैं, इसमें थोड़ा सा पानी मिक्स करना है और मैं राजमा में छोले मसाला डालती हूँ, बड़ा बढ़िया वाला टेस्ट आता है। आप कभी है ना बनाना राजमा तो उसमें छोले मसाला डाल देना तो बहुत ज़्यादा यम्मी टेस्ट आता है। बस यहाँ राजमा मैंने बॉईल करने मतलब बनने के लिए रख दिए थे, सब्जी छौंक दी थी। इतनी देर में सभी उठ गए थे तो यहाँ मैं बेडशीट वगैरह डस्टिंग करने के लिए आ गई थी क्योंकि मेरी हाउस हेल्पर आने वाली है मतलब उसका टाइमिंग है वो नाइन थर्टी पे आती है तो वो फिक्स है उसका टाइमिंग। तो उससे पहले मुझे डस्टिंग करनी थी तो फटाफट से मैं आई, मैं पहले डस्टिंग कर देती हूँ और उसके बाद ये है कि वो झाड़ू पोछा हो जाएगा। जो धूल मिट्टी वाले काम होते हैं ना वो बाद में भी हो जाए तो भी चलता है। यहाँ कल जो बेडशीट है इस पर पता नहीं कुछ गिर गया था, मेरी यही वाली बेडशीट मैंने परसों भी बिछाई थी, तो कल मैंने ये धो के डाल दी थी, ये सूख गई तो मैंने सोचा कि चलो इसी को दोबारा से लगा देती हूँ बेड पे। तो यहाँ पे मैंने बेडशीट दूसरी बिछा दी थी और इतनी देर में फिर ये राजमा बन के तैयार हो गया था, मस्त वाला राजमा बन के तैयार हुआ था, काफ़ी यम्मी हो लगा था। अभी आजकल मेरे पास धनिया नहीं रहता, एक तो इतना महँगा आ रहा है और बहुत जल्दी ख़राब भी हो जाता है धनिया, इसीलिए मैं थोड़ा सा अवॉइड करती हूँ, लाती भी कम हूँ। और आजकल इस वाले रूम की हालत यही रहती है क्योंकि हमारे यहाँ हो रही है बहुत ज़्यादा बारिश, आठ या दस दिन हो गए तब से सूरज तो निकला ही नहीं है। तो रात को है ना कपड़े यहाँ पे डालने पड़ते हैं और पंखा चलाना पड़ता है, नहीं तो कपड़े चाहे आप दो दिन बाहर डाल के रखो सूख ही नहीं रहे हैं कपड़े। तो यहाँ मैंने सारे मतलब जो कपड़े हैं वो उठा मतलब उतार के और बेड पे रख दिए थे, बेड को थोड़ा सा डस्ट कर दिया था। फिर आ गई थी हॉल में, हॉल के जो सोफ़े वगैरह हैं उसके कवर वगैरह मतलब मैं डस्टिंग कर रही थी, क्योंकि जो मैं बता रही हूँ ना धूल मिट्टी वाली जो है डस्टिंग वो मैं अभी कर देती हूँ। और अभी किचन का काम है और मैं खाने की तैयारी इसलिए ज़्यादा जल्दी कर रही हूँ क्योंकि पतिदेव जी को जाना है ड्यूटी, उनको मतलब दस बजे निकलना है, तो इससे पहले ये है कि फुल खाने की तैयारी हो जाए तो वो ये है कि नाश्ता कर जाएंगे और अपना लंच लेके तो भी चले जाएंगे। यहाँ पे जल्दी के चक्कर में दूध निकल गया था तो फटाफट से पूरी गैस को क्लीन किया मैंने, नहीं तो ये था कि मतलब रात को मैंने क्लीन की थी तो चलता, लेकिन जब दूध निकल जाता है तो काम बढ़ जाता है। <laughs> दूध गिरने का डर कम मतलब दुख कम होता है, लेकिन जो सफाई का दुख है ना वो ज़्यादा होता है। तो बस यहाँ बर्तन हो गए थे काफ़ी सारे, क्योंकि सुबह से काम चल मतलब ये सब पूरे खाने की तैयारी कर रही हूँ, तो उनको क्लीन किया मैंने फटाफट से, क्योंकि जब बर्तन पड़े रहते हैं ना सिंक में तो पता नहीं क्यों मेरा है ना किचन में काम करने का मन नहीं करता है, मेरी ये हैबिट है। किचन एकदम जो स्लैब है एकदम साफ़ सुथरी होनी चाहिए, तब मेरा मन लगता है काम करने में।
और अब मैंने मतलब किचन क्लीन है, फुल कंप्लीट, बर्तन वगैरह साफ़ कर दिए थे। यहाँ चावल चढ़ा दिए बनने के लिए, क्योंकि राजमा चावल और रोटी बनानी है। तो ये है कि नाश्ते में है ना, बच्चे राजमा चावल खा लेंगे और लंच में रोटी खा लेंगे राजमा के साथ में। तो ये है कि मेरा ब्रेकफास्ट और लंच की तैयारी एक ही साथ कर ली मैंने। लेट तो हो ही गई थी, मैं सुबह आठ बजे उठी थी तो लेट हो जाता है। तो ये है कि खाने की तैयारी अगर आपकी टाइम से हो जाए ना, तो फिर आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं होती है कि हाँ हमारा काम पड़ा है या हम लेट हो गए थे या कुछ भी है। तो इसीलिए मैंने पूरी खाने की तैयारी कंप्लीट कर दी थी। ये है कि बच्चे भी नहा के आ जाएँगे, तो ये है कि, वो नीचे जाते हैं खेलने के लिए, तो राजमा चावल खा के चले जाएँगे। पतिदेव जी भी राजमा चावल खा के चले जाएँगे और वो टिफ़िन में रोटी ले जाएँगे लंच के लिए। तो यहाँ फटाफट मैंने सारी रोटियाँ बना ली थी, चावल भी बन के तैयार हो गए थे और जो आटा है वो ज़्यादा ही लगाया मैंने दोपहर के लिए भी, तो वो मैंने एक टिफ़िन में भर के रख दिया है। ये नहीं है कि यहीं पे स्लैब पे सारी चीज़ें छोड़ दूँगी, तो ये है कि वो टिफ़िन में भर के रख दिया और जो भी जिसमें आटा लगाया था उसको साफ़ कर दूँगी। फटाफट से रोटियों पे घी लगा लिया था, ये सब फुल क्लीन कर दूँगी अपनी जो स्लैब वगैरह है, गैस वगैरह है उसको। तो यह मेरा पूरा काम फिनिश हो जाएगा। यहाँ पति देव जी का लंच भी तैयार कर दिया था मैंने और उनको दे दिया था। अब जो भी रोटी बनाने में थोड़ी बहुत गंदगी तो होती है, मतलब जो परोथन होता है वो थोड़ा बहुत फैल ही जाता है, तो बस उसको फटाफट से मैं क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि अब मुझे जाना है नहाने के लिए, अभी नहाई नहीं हूँ मैं। <laughs> तो ये है कि अब देखो काम मेरा पूरा हो गया, बच्चों ने खा मतलब ये है नाश्ता कर लिया है, राजमा चावल खा के वो नीचे चले गए हैं और करीबन ये टाइम हो रहा है सवा दस के करीब बज रहे हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है। आठ बजे उठी थी, दो घंटे में कंप्लीट पूरा काम कर लिया था। झाड़ू पोछा मेरी हाउस हेल्पर कर गई है और यहाँ पे जो विंडो वगैरह है ना, ये हल्के से गीले कपड़े से मैं पहुँच रही हूँ। इसमें यह है कि इसमें डस्ट नहीं निकलती है, मतलब ये है कि डस्ट नीचे नहीं गिरती, तो ये वाली जो डस्टिंग है उसको हम बाद में भी कर सकते हैं। तो फटाफट से मैंने सारी विंडो है ना उन पे मेरे से पे वो जो होती है ना टाइल्स, वो उस टाइप की लगी हुई हैं, तो वो सब साफ़ की। और यहाँ पे आई रूम में तो देखा कि ये जो बच्चों की कवर्ड है ना, जो आ, ये है बुक्स वाली कवर्ड है, तो मैं भी भूल जाती हूँ क्या, तो उसको मैंने फटाफट से ठीक किया। अब यहाँ पे नहा धो के आ गई थी मैं, मैंने भी अपना ब्रेकफास्ट कर लिया था। और ये जो कपड़े थे ना उनको मैंने फोल्ड नहीं किया था, क्योंकि नहा के मुझे पूजा वगैरह करनी थी, मंदिर भी जाना था, वो करके आई। तो यहाँ पे अब मैं कर रही हूँ ये कपड़े फोल्ड, अब इनको आराम से बैठ के करूँगी। अभी मैं फ्री हो चुकी हूँ, बस खाली रोटी बनाना बाकी है। और ये करीबन टाइम हो रहा है ग्यारह के करीब बज रहे हैं, ग्यारह, हाँ ग्यारह बज रहे हैं बस। तो बस यहाँ मेरा मतलब देरी से उठने के बाद भी पूरा काम टाइम से हो गया, फ्री मतलब जैसे हो गई, और बच्चों का भी खाना पीना टाइम से हो गया। तो बस Sunday वाले दिन मेरा रूटीन ये रहता है, जिस दिन मतलब Sunday वाले दिन के जिस दिन मैं लेट हो जाती हूँ उस दिन मोस्टली मेरा रूटीन ये रहता है। अगर आप भी लेट हो जाओ तो इस टाइप का आप रूटीन रख सकते हो, अच्छा रहता है, मतलब जल्दी काम भी हो जाता है। तो बस ये था मेरा आज का ब्लॉग, कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छा लगा हो तो लाइक करना। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care and Radhe Radhe.